नमस्कार परदाफाश देख रहें आप मैं हूँ आपके साथ सुना ली आज बॉलिवुड की ठग गैंग का परदाफाश करेंगे और एक ऐसा राज खोलेंगे जिससे सुनकर आपके भी होशुर जाएंगे बड़ी खबार आ रही है कि बॉलिवुड की बड़ी बड़ी हस्तियों के साथ बॉलिवुड के ही बड़े बड़े लोगों ने करोडों की ठगी की है सिन्वा इंडस्ट्री इन दुनों एक घोटाले के सामने आने से हैरान है और इस ठगी का नाम है OTT घोटाला OTT पर अपनी फिल्में प्रसारत करने के जहासे में कई हस्तिया अपना नुकसान करा बैठी है OTT घोटाले ने बॉलिवुड में बवाल मचा दिया है क्योंकि एक तरफ तो पहले ही बॉलिवुड बॉयकोट की मार छेल रहा है सभी फिल्में एक के बाद एक फ्लॉप हो रही है दूसरी तरफ बॉलिवुड में एक ऐसी गैंग बैठी है जो अपने ही आक्टास को करोडों का चूना लगा रही है जब से इस मामली की जाच हो रही है दो लोग पुलिस की गिरफ्त में जा चुके है जिसमें पहले ही रज़त मौर्य और संजे सहा की गिरफ्तारी हो चुकी है अब खबर है कि इस मामले में तीसरी गिरफ्तारी हुई है तीसरी गिरफ्तारी फिल्म ड्रीम गर्ल के एसोसियेट प्रोडूशर अक्षत राज सलूजा की हुई जिनको साइबर क्राइम पुलिस ने इस मामले में कथित संजब्ता के लिए गिरफ्तार किया है अक्षत को एक आक्टर के तौर पर भी जाना जाता है क्योंकि उन्होंने कई बड़े फिल्मों में काम किया है अक्षत को राज सलूजा के नाम से भी जाना जाता है ड्रीम गर्ल के अलावा उन्होंने अधित्य रोई कपूर की हालिया रिलीस राष्ट कवच ओम पर भी काम किया और अब ये आक्टर्स के साथ ठगी का काम कर रहे हैं अब कैसे गोटाला सामने आया तो चली आपको ये बता दे दरसल ये गोटाला तब सामने आया जब मुंबई के एक फिल्म प्रोड्यूसर मांच सिंग ने शिकायद दज कराई मांच सिंग से रजत मौर्य नाम के एक शक्स ने OTT पर उनकी फिल्मे प्रसारित करने के लिए फरजी दस्तवेज दिखा कर एक डील साइन की थी इस डील के तहब मांच सिंग को हर फिल्म के दस लाक रुपे मिलने थे जिसको लेकर उन्हें तगडा चूना लगाया गया इसके बाद निर्माता उनके साथ काम करने लगे और अक्षत ने कहा कि उनको पैनरोमा स्टूडियो के एक अधिकारी को पैसा देना है इसके लिए उनको धाई लाक रुपे की जरूरत है इसी तरह से वो मांच सिंग से पैसा एटते रहा और करीब 40 लाक रुपे लिए जब मांच सिंग को एहसास हुआ कि उनको ठगा जा रहा है तो उन्होंने शिकायत दर्च कराई और फिर पुलिस को ठगी के सारे पेपर दिखाए जिसक के बात खुला सा हुआ कि ये लोग बॉलिवुड के कई लोगों को ठगी का शिकार बना चुके है और जम कर उनसे पैसा एट रहे थे इसके साथ ही जनवरी 2021 में रजुत मौरे ने मांच सिंग से कहा कि पैनोरोमा स्टूडियोज ने उनकी फिल्म खरीदने की इच्छा जाह की है वो इस फिल्म को चार करोर रुपे में खरीदना चाते हैं बता दे कि इस प्रोडक्शन कंपणी ने दृश्यम प्यार का पंचनामा और रेट जैसी फिल्म में बनाई है रजुत मौरे से दस्तवेज लेने के बाद मांच सिंग अपनी फिल्म MD प्लाटरम पर काम करने लगे वही मांच सिंगक को भरोसे में लेने के बाद रजट मौरे ने उनसे पैसो की उगाही शुरू की उनकी फिल्म खरीदने के नाम पर रज़ट मौरे भी मांच सिंग से पैसा इतने लगा पहले उसने उनसे Panorama Studios के अधिकारियों को देने के लिए धाई लाक रुपे मांगे उसने MD Platinum की कहानी में बदलाफ के लिए भी पैसे मांगे धीमे धीमे मांच सिंग ने करीब 48 लाक रुपे मौरे को दिये तब उन्हें इसमें कुछ गड़बडी की आश्रका हुई बता दे OTT घुटाले में प्रडियूसर गौरंग दोशी और अभिनेता विवेक ओब्रोई भी ठगी का शिकार हुए है पुलिस का दावा है कि मांच सिंग के लिए पैसो में से साड़े साथ लाक रुपे सलूजाने लिए थे तो इस तरह से बॉलिवुड में गटर बना कर धोका धड़ी का धंडा चल रहा था लेकिन अब इसका खुलासा हो चुका है बड़े बड़े नाम सलाखों के पीछे जा रहा है जिससे बॉलिवुड में संसनी फैल गई है वैसे भी बॉलिवुड में हुआ ये पहला गोटाला नहीं है इससे पहले सुकेश ठग के मामले ने संसनी फैला दी है सुकेश की 200 करोड की ठगी में जाकलीन फर्नाइंडिस के साथ साथ कई हसिनाई शामिल है जिससे मनी लॉड्रिंग के मामले में आक्ट्रिस जाकलीन फर्नाइंडिस की मुश्किले कम नहीं हो रही है मामले की जाज कर रही एडी ने जाकलीन की जमानत याचका का विरोध किया है वहीं पटियाला हाउस कोट ने आक्ट्रिस को राहत देते हुए अंतरिम जमानत को 10 नवेंबर तक बढ़ा दिया है तो वहीं सुनवाई के दुरान एडी ने आक्ट्रिस जाकलीन फर्नांडेस की जमानत या चुका का विरोध किया एजिंसी ने कहा कि जाकलीन फर्नांडेस ने कभी भी जांच में सही योग नहीं किया सबूतों के सामने आने पर ही खुलासा किया एडी का ये भी कहना है कि उसने भारत से भागने के लिए एक असफल कोशिश की लेकिन एलोसी जारी होने के कारण ऐसा नहीं कर सकी यानि कि जाकलीन ने सबूतों के साथ छेड चार करने की भी कोशिश की फिलाल तो 10 नमेंबर तक जाकलीन के पास अंतरिन रहत है लेकिन उसके बात उसकी दिक्कते बढ़ने वाली है क्योंकि जाकलीन ने ही सुकेश के ठगी के पैसो पर एशो अराम किया सुकेश ने जाकलीन को महंगी कार और महंगी गिफ्ट दिये थे उसने अक्ट्रिस के परिवार को भी कारे गिफ्ट की पिंकी ने जाकलीन के सुकेश से जान पहचान कर आई थी वो पूरी तरह दोनों के जासे में आ गई थी और शादी करने का भी मन बना लिया था जिसमें निक्की तम्बोली का नाम भी सामने आया था और उन्हें भी वो महंगे महंगे गिफ्ट दिया करते थे। हाली में जांच टीम तीन आक्ट्रस को लेकर तेहार जेल भी गई थी, क्राइम सीन रिपीट किया गया था और तीनों आक्ट्रस से सुकेश के रिष्टों को लेकर कई घंटों तक पूछताच की थी चोकाने वाली बात तो ये है कि इस केस में पिंकी नाम की महला में किरदार में थी मुंबई की रहने वाली पिंकी रानी को सुकेश ने अपना एजेंट बना कर उसके जरिये मन माफिक मॉडलिंग करने वाली यूवतियों को भी जेल में बुला कर कमरे में मुलाकात की थी को उर्ते महंगिक गिप दिये ठगी का पैसा आक्ट्रेस पर लुटा दिया इसलिए अब एडी जाकलीन के संग्दिता को देखते हुए उनकी जमाना त्याचका का विरोध कर रही हैं और साफ शब्दों में कह रही हैं कि जाकलीने जांच के दौरान सबूतों के साथ छेड़ छाड़ की थी जाकलीने अपने मुबाइल से डेटा डिलीट किया था उन्होंने जांच के दौरान देश छोड़ कर परान होने की कोशिश भी की थी लेकिन एलोसी जारी होने के कारण काम्याब नहीं हो सकी एडी का कहना ये भी है कि जाकलीने कभी भी जांच में सहीयो नही किया और वो मामले में जाच एजिंसी को गोल मोल जवाब देती रही गुमराह करती रही जिससे वो वक्त भी दूर नहीं जब जाकलीन सलाखों के पीछे बैठी नज़र आएंगी पर दफाश में आज के लिए तना ही देखते रहें कैपिछल टीवी नमस्कार मैं राजनीती करता ने पर राजनीती को बहुत गहरे तक समझता हूँ मैं लोगों के बीच रहता हूँ लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नपस को फूप पहचानता हूँ संघर्ष पी सियासत से सत्ता के सिंधासंता हूँ मैं हर खमर से खरा सच निकालता हूँ ना कोई दौर ना कोई रेस क्यापिटल बीच उत्तर देश